Hello everyone, कैसे हो आप सभी लोग, I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वागत है आपका अपने चैनल Steady Material पे Friends, आज से हम हर्याना Current Affairs की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, यह आपका Part 1 रहेगा Daily आपकी एक हर्याना Current Affairs की वीडियो आएगी, जब तक कि आपका exam conduct नहीं हो जाता है यह आपके आने वाले हर्याना CT Group D exam और अच्छे सी की जो अन्य exam होंगे, सभी के लिए important रहेगी यह सीरीज इसी के साथ मैं बता दू, मैंने complete हर्याना जी के previous question series भी start की हुई है तो यह daily दो वीडियो आपको इसी channel पर मिलेंगी, प्रिवेसर questions की और एक आपकी हर्याना Current Affairs की चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लेना यहाँ पे जो भी question मैंने लिये है, top question रहेंगे, जो आपको एक्जाम में direct देखने को मिलेंगे एक भी question ऐसा नहीं है, जो आपके लिए important ना हो, यह आपके Current Affairs की latest question रहेंगे यहाँ 3-4 महिने तक की आपकी complete Current Affairs कवर कराई जाएगी चलिए आज की इस वीडियो की सुर्वात करते हैं, जैमा सर्सपती Friends, आज का जो आपका first question रहेगा, हर्याना में बेरोजगारी की दर, December 2022 में कितनी percent रही तो answer आपका 37.4%, यहाँ पे मैंने आपके option नहीं लिए है, direct आपको answer बताऊंगी क्योंकि यह one-liner question रहेंगे, क्योंकि आप सभी को भी पता है, आपका भी समय बहुत ही कीमती है, आपके भी exam है और हमारा भी समय बहुत कीमती है, ठीक है, तो यहाँ पे question और answer रहेंगे, अगर आपको answer पता है, तो आपका revision हो जाएगा और जिनको नहीं पता है, उनको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी, तो यहाँ पे question और answer पर, इसी तरह से मैं सोच रही हूँ, जो मेरी previous question सीरीज है, उसी को भी मैं one-liner कर दूँ, जिससे क्या है, मैं कम समय में ज़्यादा चीज़े आपको cover करवा सकू, next question पर चलते हैं, next question ह इंदोर से हर्याना के किस चिडियागर में सिंबा नामक सेर को लाया गया, important question है, सिंबा नामक सेर को किस चिडियागर में लाया गया, तो भिवानी चिडियागर, ठीक है, next question पर चलीगे, सौनीपत का पहला पुलिस कमीसनर कैसे बनाया गया, किसे बनाया गया, ठीक है, ठीक कि सोरियों में विटामिन D की समस्या का समाधान खोजेगी ठीक है तो ये रहेगी आपकी हर्याना केंद्रे विस्पिधाले ठीक है इसका राइट आंस पर रहेगा हर्याना केंद्रे विस्पिधाले फाइव नंबर कोशन आपका हर्याना सरकार किस नदी का पानी बाजार में बाजार में लाउन्च नैज कोशन आपका हर्याना में बर्ष यह की गई आपकी सोनिपत मेंrend आपका कौन सा राज्य हर्याना के मुकद्मे बाजी पीर्वंधन प्रणाली तो यहां लागू कर रहा है तो यह कर रहा है आपका उत्तर प्रिदेश, थीख है इसकांस पर रहेगा आपका उत्तर प्रिदेश, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रू कर दे, इससे हमको motivation मिलता है इसी तरह से जो आपके प्राप्त की जा सकती है तो वो की जा सकती है आपकी जमावंदी.nic.in ये आपका right answer वरेगा उसके बाद आपका next question है हर्याना में भारत माला फ्रोजेक्ट के तहट कितने नए national highway वनाई जा सकते हैं तो तीन बनाई जा सकते हैं उसके बाद आपका next question उसके बाद चलते हैं, हर्याना सरकार ने कैंसर रोग के स्टेज 3 वे 4 के पीडितों के लिए कितने रुपे मासिक पैंशन आरहम करने का निन्य लिया है, तो ये पचीस सो रुपे दिये जाएंगे, ठीक है, ये कोशन आपके लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट हो सकता है और एक्जाम में दिखने को भी आपको ज़रूर मिल सकता है, तो पचीस सो रुपे दिये जाएंगे कैंसर पीडित, जो 3 और 4 स्टेज पर हैं, हर्याना खेल विस्पे ध्याले के पहले कुलपती कौन बने हैं, तो SS देसवाल, SS देसवाल बने हैं, उसके बाद आपका नैश कोशन है, चरन सिंग खरयाना कृसि विस्पे ध्याले ने कि जलेके मुकेस को किशान रतन से समानित किया, तो सिरसा, ठीके, सिरसा से किया था, उसके बाद चलते हैं, नैश कोशन, किसके द्वारा लिखित हरयान्भी का बे संग्रे लाढ कोथली का लोकापञन किया गया, तो ये किया गया भी डॉक्टर राजगला देशवाल, उसके बाद आपका नैश कोशन रहेगा, वर्ल्ड एथलेटिक्स द्वारा जारी सूची के अनुसार साल 2022 में किस खिलाडी के बारे में सबसे ज़्यादा लिखा गया, तो ये लिखा गया था नीरज चौपडा, फ्रेंस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर देना, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है, और इसी तरह से जो आपके लिए इंपोर्टेंट चीजे रहेंगे, इंपोर्टेंट कोशन रहेंगे, वो इस चैनल के मायदम से आपको प्रवाइड के ज जरूर देना, उसके बाद आपका जो नेक्स कोशन हैगा, हर्याना के किस विद्धाले में भूकंप निगरानी प्रनाली स्थापित की गई, तो हर्याना केंद्रिये विद्धाले, इसका राई टांसपर हैगा, उसके बाद आपका जो कोशन है, ICC अंडर 19 महिला, T20 विष् वाली बर्मा को बनाया गया था, ICC अंडर 19 महिला, T20 विष्प कप के लिए, तो ये आपके कोशन रहेंगे, आज की इस वीडियो में ये आपके करेंट अफेर्स के कोशन थे, ये आपकी जो मैंने सीरी स्टार्ट की है, ये कंटीनू आएगी, हर्याना करेंट अफेर्स की, तो ये वीडियो में इतना ही मिलते हैं, नेक्स वीडियो में नेक्स टापिक के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद,